द्वंद कहाँ तक पाला जाए, युद्ध कहाँ तक टाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहाँ तक भला जाए। स्वागत है सभी साथियों का स्टडी एग्जाम पर बैठकर आसमान क्या देखता है, जमीन पर बैठकर आसमान क्या देखता है, परों को खोल जमाना उड़ान देखता है। जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का Study Exam Academy. आज की क्लास में राजस्थान जीके यानी राजस्थान ज्योग्राफी अपना टॉपिक होने वाला है। सभी साथी लय जुड़ जाएं, क्लास बहुत ही शानदार और जानदार होने वाली है। इस क्लास में से आपको हर एग्जाम में प्रश्न देखने को मिलेगा। यदि कोई विद्यार्थी राजस्थान पुलिस कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहा है, उसके लिए हमारी ई बुक लॉन्च हो चुकी है महिला व बाल अपराध की। कोई विद्यार्थी लेना चाहता है तो इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकता है। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। निम्न में से किस जिले की सीमा गुजरात से स्पर्श करती है, नहीं करती? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़े एग्जाम में। कौन सा जिला है जिसकी सीमा गुजरात राज्य से स्पर्श नहीं करती है, वो अपना राजस्थान का कौन सा जिला है मेरे साथियों, आपको आंसर बताना है। ये अपना राजस्थान है। इधर आपको सभी को पता है कि अपना गुजरात स्टेट है। कौन सा राज्य है? गुजरात। प्रतापगढ़, जालोर, बाड़मेर और डूंगरपुर। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जालोर की सीमा यहाँ पर लगती है गुजरात से, बाड़मेर की भी लगती है। सबसे कम सीमा गुजरात से बाड़मेर जिले की लगती है, ध्यान रखना। इसके अलावा डूंगरपुर यहाँ पर अपना, इसकी भी लगती है, बांसवाड़ा की भी लगती है, लेकिन जालोर की, प्रतापगढ़ की नहीं लगती। किसकी नहीं लगती? प्रतापगढ़ की। जो भी विद्यार्थी ए आंसर बता रहे हैं प्रतापगढ़, उन सभी का यहाँ पर राइट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले प्रश्न। सभी साथी जो लाइव जुड़ चुके हैं एक बार क्लास को लाइक जरूर कर दें। लसाड़िया का पठार राजस्थान के किस जिले में स्थित है? झालावाड़, श्री गंगानगर, इसके अलावा उदयपुर या जैसलमेर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो लसाड़िया का पठार अपना है वो है कहाँ पर? उदयपुर में। किस जिले में है? उदयपुर में है। यहाँ पर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल। नेक्स्ट अगला देख, निम्न में से कौन सी पहाड़ियाँ मध्य अरावली श्रेणी में स्थित है? मेरवाड़ा की पहाड़ियाँ, रोजा भाकर, इसराना या गिरवा की पहाड़ियाँ। कौन सी पहाड़ियाँ हैं जो मध्य अरावली श्रेणी में स्थित है? तो आपने यदि इसका राइट आंसर ए चुना है मेरवाड़ा की पहाड़ियाँ, तो बिल्कुल आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, पश्चिमी राजस्थान में पश्चिमी रेतीला मैदान की पूर्वी सीमा निम्न में से कौन सी समवर्षा रेखा बनाती है? 15 सेंटीमीटर, 25, 80 या इनमें से कोई नहीं। तो कौन सी समवर्षा रेखा बनती है? तो इसका राइट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा साथियों, 25 सेंटीमीटर। कितनी? 25 सेंटीमीटर। बी ये जो भी स्टूडेंट्स बता रहा है सभी का यहाँ पर करेक्ट आंसर है बिल्कुल। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखें, राजस्थान राज्य की सीमा कितने राज्यों के साथ लगती है?
सात, पाँच, छः या चार। आंसर बताएं देखें मेरे साथियों कमेंट बॉक्स में। ये अपना राजस्थान है, मैं यहाँ पर पूरा स्पष्ट आपको कर देता हूँ। राजस्थान की आकृति कैसी है, पतंगाकार भी बताते हैं कुछ विद्यार्थी, बिल्कुल विषमकोणीय चतुर्भुज के समान है। तो यहाँ पर बात करें राजस्थान की, तो राजस्थान की सीमा सबसे ऊपर आपकी लगती है पंजाब से। किसके साथ? पंजाब के साथ। उसके बाद अपनी हरियाणा के साथ। किसके साथ? हरियाणा। फिर यूपी उत्तर प्रदेश के साथ। इधर अपना आ जाता है मध्य प्रदेश। कौन सा राज्य आ जाता है? मध्य प्रदेश। और इधर आपका राज्य आ जाता है गुजरात। टोटल कितने राज्य हो गए? पांच। पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, इसके अलावा मध्य प्रदेश और गुजरात। टोटल पांच राज्यों के साथ सीमा लगती है। बी आपका राइट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको पूछ लिया जाए कि सर्वाधिक सीमा किस राज्य के साथ लगती है, तो वो आपका है एमपी, मध्य प्रदेश। और सर्वाधिक जिले भी इसी के साथ लगते हैं। कितने जिले लगते हैं मध्य प्रदेश के साथ? राजस्थान के दस जिले लगते हैं। और सबसे कम सीमा आपकी यहाँ पर पंजाब हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला क्वेश्चन देखें, राजस्थान के किस जिले में अधिकतम जिलों की सीमाएं स्पर्श करती है? कौन सा जिला है राजस्थान का जिसकी सीमा सर्वाधिक जिलों को स्पर्श करती है, यानी सबसे ज्यादा पड़ोसी जिले किस जिले के हैं? अजमेर, नागौर, पाली या भीलवाड़ा? कमेंट बॉक्स में आंसर बताएं। बिल्कुल सभी विद्यार्थी यहाँ पर राइट आंसर दे रहे हैं कि जमीन पर बैठकर आसमान क्या देखता है, परों को खोल जमाना उड़ान देखता है। राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, पाली। बिल्कुल पाली जो जिला है इसकी सीमा कितने जिलों के साथ लगती है? तो आठ जिलों के साथ लगती है। बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखें, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान का सबसे छोटा जिला कौन सा है? यदि आपको बड़ा जिला पूछ लिया जाए तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जिला है आपका जैसलमेर। कौन सा है? जैसलमेर। और सबसे छोटा जिला कौन सा है ये आपसे यहाँ पर पूछा गया। ऑप्शन देखें, बूंदी, जैसलमेर, धौलपुर और हनुमानगढ़। कमेंट बॉक्स में आंसर बताएं तो यहाँ पर राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, धौलपुर। कौन सा हो जाएगा? धौलपुर। जो भी स्टूडेंट्स बता रहे हैं सभी का राइट है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि मध्य प्रदेश राज्य के साथ राजस्थान राज्य के कितने जिलों की सीमा जुड़ी हुई है? सात, छः, नौ या दस। कहने का मतलब आप समझ गए होंगे, राजस्थान का जो पड़ोसी राज्य है मध्य प्रदेश, इसके साथ राजस्थान के कितने जिले यहाँ पर लगते हैं बॉर्डर पर? तो मध्य प्रदेश के साथ बिल्कुल डी जो भी बता रहे हैं राइट है, दस। कितने जिले लगते हैं? दस जिले लगते हैं। सभी स्टूडेंट्स का करेक्ट आंसर आ चुका है। नेक्स्ट अगला देखें, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है? यहाँ पर देखो अंतर्राष्ट्रीय सीमा का मतलब है कि दूसरे देश के साथ लगने वाली सीमा, और ध्यान रखना अंतर्राज्यीय सीमा पूछ ली जाए तो अंतर्राज्यीय सीमा। इसके अलावा यदि आपसे पूछ लिया जाए कि किस देश के साथ लगती है तो राजस्थान की सीमा एक ही देश के साथ लगती है, वो आपका पाकिस्तान है। कौन सा है? पाकिस्तान। जो यहाँ पर देखें आठ सौ सत्तर, एक हज़ार सत्तर।
ग्यारह सौ सत्तर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल एक हज़ार सत्तर किलोमीटर लगती है। पाकिस्तान के साथ कितनी सीमा लगती है? सर्वाधिक एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। यदि राजस्थान की आपको स्थलीय सीमा की लंबाई पूछे कि राजस्थान की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है, तो लगभग नौ पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर है। कितनी है? पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर राजस्थान की स्थलीय सीमा की लंबाई है, जिसमें एक हज़ार सत्तर किलोमीटर आपकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है। तो अंतर्राज्यीय सीमा यदि आपको पूछें कि राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा कितनी लग कितनी है, तो ध्यान रखना अड़तालीस सौ पचास किलोमीटर, यानी चार हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा है। बिल्कुल यदि सीधा आपको पूछ लिया जाए कि पाकिस्तान के साथ राजस्थान की कितनी सीमा लगती है, तो एक हज़ार सत्तर हो जाएगा, या आपको अंतर्राष्ट्रीय सीमा पूछ ली जाए तो एक ही मतलब होगा, ध्यान रखना। नेक्स्ट अगला देखें, अगला क्वेश्चन है, जिस जिले से सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है वह जिला कौन सा है? बहुत ही गजब का प्रश्न है, अधिकतर विद्यार्थी तो समझ ही नहीं पाते कि प्रश्न क्या बोल रहा है। सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है तो विद्यार्थी सोचते हैं कि कोई पूर्व का जिला होगा। जोधपुर, जैसलमेर, डूंगरपुर, इन तीन जिलों में से आप आंसर बताएं। बिल्कुल बी आपका राइट हो जाएगा, जैसलमेर। कौन सा हो जाएगा? जैसलमेर जिला है, ये आप ध्यान रखना, यहाँ पर बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला देखें, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है? दस पॉइंट चार एक प्रतिशत, ग्यारह पॉइंट ग्यारह, पाँच पॉइंट छः या बारह प्रतिशत। तो राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का दस पॉइंट चार एक प्रतिशत है। ये एग्जाम में कई बार प्रश्न रिपीट हुआ है, बार बार। बिल्कुल अगला क्वेश्चन देखें, मेरे बहुत सारे साथी अब लाइव जुड़े हैं, उनसे निवेदन है कि क्लास को एक बार लाइक जरूर करें। राजस्थान दिवस मनाया जाता है, बिल्कुल बेसिक है, सभी को पता है राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है। ए है तीस मार्च, बी है छब्बीस जनवरी, सी है तीस अक्टूबर और डी है चौदह नवंबर। तो इसका ए राइट आंसर हो जाएगा तीस मार्च को। राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? तीस मार्च को। नेक्स्ट अगला देखें, अगला प्रश्न देखें, राजस्थान के दक्षिण से होकर गुजरती है कौन सी रेखा है जो राजस्थान के दक्षिण से गुजरती है? विषुवत रेखा, मक्का रेखा, करक रेखा या इनमें से कोई नहीं। तो राजस्थान के दक्षिण से होकर करक रेखा गुजरती है साथियों। कौन सी रेखा? करक रेखा। करक रेखा कौन किन जिलों से गुजरती है? तो राजस्थान का दक्षिणी जिला बांसवाड़ा, बांसवाड़े से गुजरती है। इसके अलावा कुछ सीमा इसकी डूंगरपुर को भी छूती है, ध्यान रखना। बांसवाड़ा और डूंगरपुर साथ में दिया हुआ तो अच्छी बात है, अलग अलग दिए हुए तो बांसवाड़ा आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अगला देखें, अगला प्रश्न है कि संतों का शिखर से संबंधित है, यानी संतों का शिखर किसे कहा जाता है? जहां पर संत महात्मा रहते हैं, संतों का शिखर किसे कहा जाता है?
तारागढ़, गुरु शिखर, नाग पहाड़ या हनुमान पहाड़ी। तो संतों का शिखर कौन सा है? बिल्कुल बी हो जाएगा गुरु शिखर। राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी, सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? गुरु शिखर है। संतू का शिखर इसे कहा जाता है। बिल्कुल किस जिले में है गुरु शिखर? सिरोही में है। बी आपका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। राजस्थान को प्रमुख भौतिक विभागों में कितने भागों में बांट सकते हैं? यानी राजस्थान को कितने भौतिक विभागों में बांटा गया है? दो, तीन, चार या छः। तो सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान को चार भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? चार भागों में। नेक्स्ट अगला देखें, अगला प्रश्न देखें। राजस्थान का वह जिला जिसकी सीमा गुजरात व पाकिस्तान से लगती है। बहुत ही गजब का प्रश्न है और कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। अधिकतर विद्यार्थी प्रश्न को समझ नहीं पाते हैं। यह यहाँ पर राजस्थान का बॉर्डर है। यहाँ पर यह प्रश्न पूछा गया है कि ऐसा कौन सा जिला है जिसकी सीमा इस तरफ गुजरात जिले से भी टच होती है और इधर पाकिस्तान से भी टच होती है। तो ऐसा जिला राजस्थान का कौन सा है? बाड़मेर, जालोर, जैसलमेर या सिरोही। तो राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल ये जो भी विद्यार्थी बता रहे हैं वो उनका सभी का राइट है बाड़मेर। बाड़मेर की सीमा पाकिस्तान के साथ भी लगती है और अपने गुजरात राज्य के साथ भी लगती है। ये आपका राइट आंसर माना जाएगा मेरे साथियों, बिल्कुल राइट है सभी का। जैसलमेर है, इसकी सीमा पाकिस्तान से लगती है लेकिन राजस्थान के किसी यानी गुजरात से नहीं लगती है। जालोर की सीमा गुजरात से लगती है, पाकिस्तान से नहीं। सिरोही की सीमा भी लगती है गुजरात से लेकिन पाकिस्तान से नहीं लगती है। पाकिस्तान से राजस्थान के कितने ऐसे राज्य हैं जिनकी सीमा टच होती है, ये ध्यान रखना। तो राजस्थान का एक तो अपना पंजाब है जिसकी सीमा पाकिस्तान के साथ लगती है, बॉर्डर लगता है पाकिस्तान से। इसके अलावा बीकानेर है, कौन सा जिला है? बीकानेर, बीकाना। तो बीकानेर की सीमा पाकिस्तान से लगती है, बॉर्डर लगता है। नंबर तीन अपना जैसलमेर है, कौन सा? जैसलमेर। और नंबर चार अपना कौन सा हो गया? बाड़मेर हो गया। चार जिलों की सीमा पाकिस्तान को छूती है। टोटल कितना किलोमीटर? एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखें भी, राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? भरतपुर, धौलपुर, अलवर या झालावाड़। राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? तो राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला यदि आपने भी सही किया है धौलपुर, तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखें, अगला प्रश्न है राजस्थान राज्य की आकृति है। राजस्थान राज्य की आकृति कैसी है? समकोणीय, चतुष्कोणीय, विषमकोणीय चतुर्भुज या इनमें से कोई नहीं। तो राजस्थान राज्य की आकृति है विषमकोणीय चतुर्भुज के समान। किसके समान है? विषमकोणीय चतुर्भुज के समान। कहीं पर आपको पतंगाकार भी मिलेगी, लेकिन यहाँ पर पतंगाकार यदि दिया हुआ है ऑप्शन में तो राइट होगा। यदि पतंगाकार और विषमकोणीय चतुर्भुज दोनों दी हुई है तो आपकी ये राइट मानी जाएगी। सी आपका करेक्ट है। नेक्स्ट अगला देखें, अगला प्रश्न है राजस्थान का कौन सा जिला गुजरात और मध्य प्रदेश से संयुक्त सीमा बनाता है? कहने का मतलब क्या हुआ, कि ऐसा कौन सा जिला है जिसकी सीमा गुजरात राज्य के साथ भी लगती है और मध्य प्रदेश के साथ भी लगती है, वो जिला कौन सा है? सिरोही, बांसवाड़ा। ये बड़े एग्जाम में पूछा गया प्रश्न। इसके अलावा डूंगरपुर और प्रतापगढ़, चार ऑप्शन आपके सामने है, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, सिरोही और बांसवाड़ा। तो राइट आंसर यदि आपने यहाँ पर भी दिया है बांसवाड़ा तो सभी का राइट है। बांसवाड़ा एक बार मैं मैप के द्वारा बता देता हूँ, ये आपका राजस्थान का मैप मान लो, तो बांसवाड़ा सबसे यहाँ पर नीचे है, इधर आपकी गुजरात की सीमा लग गई, इधर आपकी एमपी की मध्य प्रदेश की लग गई, तो भी आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, इसके अलावा सिरोही की सीमा गुजरात से लगती है, यहाँ पर सिरोही गुजरात से लगती है लेकिन मध्य प्रदेश से नहीं लगती है। यहाँ पर बात करें डूंगरपुर की, तो डूंगरपुर की सीमा किससे लगती है? एमपी मध्य प्रदेश से लगती है। प्रतापगढ़ भी, भी एमपी, तो इनकी सीमा गुजरात से नहीं लगती है। बिल्कुल आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखें, ये एक सेकंड ग्रेड एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, स्टार लगा लो। राजस्थान का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के साथ संयुक्त सीमा रखता है? सवाई माधोपुर, भरत धौल भरतपुर, धौलपुर और करौली। यानी यूपी उत्तर प्रदेश के साथ भी सीमा लगती है और किसके साथ लगती है? ये यहाँ पर यूपी उत्तर प्रदेश से लगती है और मध्य प्रदेश के साथ भी लगती है। ऐसा कौन सा यहाँ पर जिला है राजस्थान का? तो वो अपना जिला कौन सा है? धौलपुर है। राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला धौलपुर। सी आपका राइट आंसर होगा। जिसको राजस्थान की ज्योग्राफी, जिसको मैप अच्छी तरह से याद है, राजस्थान का नक्शे का आपको नॉलेज होना चाहिए, मानचित्र आप ध्यान से देखें, आपकी ज्योग्राफी कंप्लीट हो जाएगी पचास परसेंट यहीं से, इसलिए आप उसको ज़रूर देखें एक बार। अगला प्रश्न देखें, राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का कितना भाग थार मरुस्थल के अंतर्गत आता है? इकतालीस, इकसठ, बावन या फिफ्टी सिक्स। थार के मरुस्थल में कितना भाग आता है? तो इकसठ प्रतिशत, इकसठ प्रतिशत आता है लाडलू। बी आपका राइट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट, उत्तर दक्षिण विस्तार किस जिले का है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। उत्तर से दक्षिण की ओर विस्तार, ये उत्तर है इधर और नीचे की ओर दक्षिण है, तो इसकी इस तरह विस्तार किस जिले का है? बहुत ही गजब का प्रश्न है। यदि आपको राजस्थान का नक्शा मैप अच्छी तरह से याद है तो भी आपका प्रश्न राइट होगा, अन्यथा गलत होगा। झालावाड़, भीलवाड़ा, धौलपुर या नागौर, आंसर बताएं देखें। तो उत्तर से दक्षिण की ओर विस्तार है वो आपका जिला कौन सा है? भीलवाड़ा जिला है। आप मैप को, नक्शे को अच्छे तरह से ढंग से देखना, आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखें, राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्रता वाला जिला कौन सा है? सिरोही, जोधपुर, झालावाड़ या उदयपुर? तो सर्वाधिक आर्द्र जिला है वो झालावाड़ है। कौन सा है? झालावाड़। सी आपका राइट आंसर होगा लाडलू। राजस्थान का यानी राजस्थान की पूर्व से पश्चिम की लंबाई कितनी है? ये आपका नक्शा है, इधर उत्तर से दक्षिण होगा ध्यान रखना, और ये इधर आपका पूर्व से पश्चिम होगा। तो आपकी ये पूर्व से पश्चिम ये लंबाई आपसे पूछी गई है, तो राजस्थान की ये आपको लंबाई बताना है। ऑप्शन आपके सामने आ रहा है।
तो कितनी है साथियों? 860 किलोमीटर, आठ सौ उनहत्तर, आठ सौ इकसठ या आठ सौ पैंसठ। तो राजस्थान की कितनी है पूर्व से पश्चिम? तो आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर है। बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब मैं आपको बता देता हूँ एक बार पुनः इस मैप के माध्यम से आपको बता देता हूँ। ये आपकी जो लंबाई आपकी पूछी गई है, ठीक है, और ये आपकी ये लंबाई है, तो ये आपकी उत्तर से दक्षिण है। कौन सी है? उत्तर से दक्षिण। यदि आपको उत्तर से दक्षिण राजस्थान की लंबाई पूछे तो आपकी ये 826 किलोमीटर है। कितनी है? 826 किलोमीटर। यदि आपको इस तरह पूर्व से पश्चिम ये पूछे तो आपकी ये लंबाई कितनी हो जाएगी? आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर हो जाएगी। बिल्कुल, यानी कि राजस्थान की जो ज़्यादा चौड़ाई है वो अधिक है, है ना। अब यहाँ पर यदि आपको और भी क्वेश्चन घुमा के पूछे कि राजस्थान का टोटल क्षेत्रफल कितना है तो तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर, सभी को पता है, बिल्कुल बेसिक चीज़ें हैं। यहाँ पर हम और बात करें कि राजस्थान का जो सबसे ऊपरी जो उत्तरी गांव है वो कौन सा है, उत्तरी जिला कौन सा है? तो उत्तरी जिला है राजस्थान का श्री गंगानगर। कौन सा है? श्री गंगानगर। और यदि उत्तरी आपको गांव पूछे कि सबसे उत्तर में कौन सा गांव है तो वो आपका कोणा गांव होगा। कौन सा गांव होगा? कोणा, कोणा गांव है, ठीक है। यदि आपको दक्षिण का जिला पूछे तो राजस्थान का सबसे दक्षिण में जिला है बांसवाड़ा। कौन सा जिला है? बांसवाड़ा। और यदि गांव पूछे तो बोरकुंड गांव। कौन सा? बोरकुंड। ये भी आप ध्यान रखना। अब यदि आपको पूर्व का जिला पूछ लिए इस तरह का कि राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है तो पूर्वी जिला तो धौलपुर है। यदि गांव पूछे तो सिलाना गांव है। कौन सा है? सिलाना गांव। यदि आपको पूछे कि दक्षिण का जिला तो दक्षिण का जिला जैसलमेर है। यदि गांव पूछे तो आपका कोटरी गांव यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो इन चीज़ों का आपको पता होना चाहिए, पूर्व से पश्चिम। बिल्कुल इनका अंतर भी कभी पूछ लिया जाता है तो आप आठ सौ उनहत्तर में से आठ सौ छब्बीस को घटा देना। मैं वही प्रश्न बता रहा हूँ जो एग्जाम में पूछे गए हैं और बार बार पूछे जा रहे हैं, इसलिए आप इन चीज़ों का ध्यान रखना। नेक्स्ट देखें, छप्पन का मैदान राजस्थान के किस भाग में स्थित है? उत्तरी, पूर्वी, दक्षिण या पश्चिमी? तो छप्पन का मैदान राजस्थान के दक्षिणी भाग में है। सी जिस भी विद्यार्थी ने दिया है सभी का यहाँ पर करेक्ट आंसर है। इसकी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उसको आप ज्वाइन कर लें। बिल्कुल टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर लें। तो आज की क्लास में इतना ही चाहती हूँ। ज्योग्राफी की क्लास थी, कल भी अब रेगुलर क्लास चलेगी, शाम को नौ बजे रेगुलर क्लास होती है। सभी विद्यार्थी जुड़ें और सभी विद्यार्थियों के पास शेयर भी किया करो। जब क्लास स्टार्ट होती है उससे पहले लिंक को कॉपी करके व्हाट्सएप स्टेटस पर शेयर कर दिया करो, जो भी है आपके पास सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। धन्यवाद, जय हिंद।